तो अब से कुछ देर बाद, अब से थोड़ी देर बाद प्रधानमंत्री narendra modi संयुक्त राष्ट्र को संबोधित करेंगे। प्रधानमंत्री मोदी दुनिया के सामने Pakistan को बेनकाब करने वाले हैं। आप सबको भी इसका इंतजार होगा, कितना बेनकाब करेंगे प्रधानमंत्री narendra modi. और आज इस विषय पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ KK Sinha मौजूद हैं, Mehmood Pracha मौजूद हैं, बीजेपी के कद्दावर नेता प्रवक्ता डॉक्टर Sudhanshu Trivedi मौजूद हैं, मेरे साथ कांग्रेस पार्टी के बड़े समर्थक मौजूद हैं Nishant Verma और आरएसएस के थिंकर Avnijesh Awasthi मौजूद हैं। आप तमाम लोगों का स्वागत है। KK Sinha, क्या इस्लामिक आतंक से निपट लेंगे मोदी जैसा ट्रंप ने कहा था?
अमीश, आज आप इतिहास बनते देखेंगे। निर्णायक लड़ाई जो होनी है, जो हम, जो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, जो उन्होंने कहा कि radicalised Islamic terrorism, radicalised word है रेडिकलाइज्ड, उसकी जो लड़ाई है उसका आगाज जो आपने देखा था 22 तारीख को, आप उसको अब धरती पे उतरते देखेंगे। आज तक दुनिया, पूरे विश्व ने टेररिज्म को दो भागों में बांट दिया था, गुड टेररिज्म और बैड टेररिज्म में। और आप देखेंगे कि टेररिज्म का खात्मा की पहली लड़ाई, ये लड़ाई का वॉर अगेंस्ट टेररिज्म जब आपने देखा था, जॉर्ज बुश ने शुरू किया था 2001 में, मगर कहीं भी वो वॉर अगेंस्ट टेररिज्म नहीं था।
जी जी जी
ये इसका आगाज आज आप देखेंगे और वह यूएन के प्रांगण से होने वाला है।
जी। अब मैं सीधा मौका देता हूं, आ, मेरे साथ Nishant Verma है। Nishant Verma, अब आपका वक्त है। Nishant Verma, क्या आपको लगता है इस्लामिक आतंक से narendra modi निपट सकते हैं जो डोनाल्ड ट्रंप ने बोला था, और उसकी लड़ाई हिंदुस्तान से शुरू होगी?
देखिए, मेरा मानना यह है कि narendra modi इस्लामिक आतंकवाद से तब लड़ पाते अगर वो राष्ट्रपति अमेरिका के होते, क्योंकि आज तक कहीं भी इस्लामिक आतंकवाद ने हमारे देश को, इस्लामिक आतंकवाद, इस्लामिक आतंकवाद ने भारत को तो टच किया नहीं है।
पर वो प्रधानमंत्री तो हिंदुस्तान के हैं सर।
हमारे यहाँ जो होता है वो दो चीजें होती हैं, एक होता है आतंकवाद जो देश के अंदर नक्सलाइट या मिलिटेंट्स करते हैं, और एक है कश्मीर की बात जहां पे Pakistan से जो इंपोर्ट हो, एक्सपोर्ट करता है Pakistan आतंकवाद, वो होता है। इसे इस्लामिक आतंकवाद पे तो देखिए ही नहीं, क्योंकि दुनिया के अंदर इस्लामिक आतंकवाद के जो पीड़ित कंट्रीज हैं, अमेरिका इत्यादि, वो अलग टाइप का आतंकवाद है। तो narendra modi देश में हो रहे पाकिस्तानी एक्सपोर्टेड आतंकवाद की बात करें वहां तक ठीक है, इस्लामिक आतंकवाद ये शब्द, ये शब्दावली इस देश में ना थी, ना आएगी, ना हम आने देंगे। इसलिए इस चीज को बढ़ावा देना इस मंच से या यूनाइटेड नेशन से अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारने जैसा होगा।
जी
इस देश में कोई भी रिलीजियस आतंकवाद नहीं है।
जी, मैं अब, अब मैं जी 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 आपका आपका वक्त हो गया। Avnijesh, Avnijesh Awasthi मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले कश्मीर के अंदर जिहाद के नाम पर क्या हो रहा है, वो कौन सा आतंकवाद है, इसकी डेफिनेशन ये पैनल तय करे, ये पब्लिक तय करे। कश्मीर में जो जिहाद के नाम पर हो रहा है, अब जैसे अवस्थी इस्लामिक आतंकवाद भारत में तो है ही नहीं, भारत उससे पीड़ित ही नहीं है, तो हम क्यों इतना तूफान खड़ा कर रहे हैं?
अमीश जी, पहली बात तो ये कि डोनाल्ड ट्रंप ने इस्तेमाल किया ये शब्द, Nishant Verma को ये मालूम होना चाहिए, narendra modi ने इस शब्द का इस्तेमाल नहीं किया। लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर आप देखेंगे पिछले 30 वर्षों से कश्मीर में सिर्फ एक संप्रदाय के कश्मीरी हिंदुओं को वहां से निकाला गया, विस्थापित हुए तीन तीस साल में कई कई दो दो तीन तीन पीढ़ियां गुजर गई, उन्होंने जिस हालत में गुजारा है। और ये तमाम लोग इस तरीके के Nishant Verma, Mehmood Pracha जैसे लोग, उन्होंने कभी इसको आतंकवाद नाम नहीं दिया, उनको आज़ादी कहते रहे, मासूम लड़के कहते रहे, पत्थरबाजों को कहते रहे वो तो नौजवान है, बेरोजगार नौजवान है। आज कह रहे हैं सबसे ज़्यादा पैसा वहां पर है कश्मीर में, हमें पैसे की जरूरत नहीं है। हैरत की बात यह है, और जैसा कि अभी KK Sinha ने कहा कि निर्णायक रेडिकलाइजेशन के खिलाफ है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि प्रकृति का नियम है रेडिकलाइजेशन एक सीमा तक होता है, उसके बाद उसका अंत होना बड़ा ही स्वाभाविक है। ये अंत यहां से शुरू होने वाला है और शुरू हो चुका है, और हम अपने देश में इसके संकेत भी बड़े स्पष्ट रूप से देख रहे हैं।
जी जी, मैं अब Mehmood Pracha का रुख करता हूं। Mehmood Pracha, तीन चीजें बड़ी महत्वपूर्ण है। पहले, प्रधानमंत्री narendra modi का आ, आतंकवाद के खिलाफ की लड़ाई के खिलाफ जो कमिटमेंट है, जो हमने एयर स्ट्राइक्स में देखा, जो हमने सर्जिकल स्ट्राइक्स में देखा, जो हमने धारा 370 आ, आ, जैसी आ, बीमारी को हटाते हुए देखा, और सबसे बड़ी बात डोनाल्ड ट्रंप कह रहे हैं कि इस्लामिक आतंकवाद से मोदी निपट सकते हैं। To answer to the question, what is your point?
देखिए, मोदी साहब जो हैं, मोदी साहब जो हैं जिस तरीके की राजनीति करते हैं और ख़ास तौर पे इस प्रकार के राजनेता जिसमें ट्रंप साहब भी शामिल हैं, जो अपनी पीठ थपथपाने में ज़्यादा जोर देते हैं बनिस्बत इसके कि वो एफिशिएंटली कोई भी कार्य कर सकें।
60 सेकंड।
आज भी Pakistan का अगर आप देखें तो हमारे देश में आज भी वो डेली के डेली आतंकवादी घटनाएं करा रहा है, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म फैल रहा है और फायरिंग हो रही है, लेकिन ये सिर्फ बालाकोट करके शांत बैठ गए। तो आज ज़रूरत इस बात की है कि मोदी जी अपना पीठ थपथपाना बंद करें। वो एक एफिशिएंट व्यक्ति नहीं है, लेकिन अगर वो मेहनत करें तो शायद अपने पास जो टीम है, जो एफिशिएंट लोग हैं, भारत की सेना है और जो हमारे ईमानदार अफसर हैं, वो आतंकवाद को रोक सकते हैं। परंतु मोदी जी जो हैं उसमें एक आ, अपनी पीठ थपा थपाने के चक्कर में बहुत ही कॉम्प्रोमाइज़ कर देते हैं हर एक ऑपरेशन को। उनका हर एक ऑपरेशन, चाहे वो बालाकोट हो या अभी चंद्रयान का देखा, उनका एक मकसद होता है कि इसमें मुझे कैसे लाभ मिल जाए पर्सनल। यही ट्रंप साहब का भी बिहेवियर रहता है। तो ये बहुत ही नॉन प्रोफेशनल अप्रोच है। इसमें उन्हें कम से कम सीखना चाहिए। अपने देश के जो पुराने लोग, बड़े लोग रहे हैं, वो अपना नाम कभी नहीं करते थे, सिर्फ कार्य करते थे। अगर वो ऐसा सीखेंगे।
आपने आप, आपके आपके 60 सेकंड कंप्लीट हो गए, लेकिन मुझे उम्मीद थी कि आप आतंकवाद पे भी कुछ बोलेंगे, लेकिन आपने पूरा फोकस narendra modi, narendra modi और narendra modi पे रखा। चलिए Sudhanshu Trivedi, 60 सेकंड का वक्त आपका है, सरकार में आप हैं, प्रधानमंत्री narendra modi की कमिटमेंट टेररिज्म के खिलाफ अपनी पीठ थपथपाने जैसी है। Mehmood Pracha, और इस्लामिक आतंकवाद से हमारा देश पीड़ित नहीं है।
देखिए पराचा साहब और Nishant Verma ने जो कुछ पराचा साहब और Nishant Verma जी ने जो कुछ बोला मैं कहना चाहता हूं, narendra modi जी ने अपनी पीठ कब थपथपाई?
Nishant Verma.
अरे डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि वो अपने आप निपट लेंगे, जो दुनिया के सबसे ताकतवर आदमी इस समय, मोदी जी ने नहीं कहा। और जो इन्होंने इस्लामिक आतंकवाद की बात कही वो भी डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, हमने तो नहीं कहा। और मोदी जी क्यों नहीं निपट लेंगे भाई? किसकी चीज से नहीं निपटा है? जातिवाद को निपटाया है, परिवारवाद को निपटाया है, भ्रष्टाचार को निपटाया है, संप्रदायवाद को निपटाया है, और तो और Pakistan की हेकड़ी को भी निपटाया है। इसलिए मोदी जी की तो वो स्थिति मैं कहना चाहूंगा, परिस्थितियों का उत्थान पतन, आंधियां झड़ी प्रचंड समीर, खड़े देखा झेला हंसते, प्रलय में पले हुए हम वीर। और रही बात इसकी, जो आतंकवाद का मजहब का नॉमेनक्लेचर, तो मैं कहना चाहूंगा बिल्कुल सही बात, हम भी नहीं मानते, मगर हमने बचपन में खूब सुना सिख आतंकवाद, हमने सुना तमिल आतंकवाद, हमने सुना बोडो आतंकवाद, चार फर्जी केस हुए तो हिंदू आतंकवाद, मगर एक ही प्रकार का आतंकवाद है, चाहे कुरान शरीफ की आयतें पूछ पूछ के मारा जाए, मगर उस आतंकवाद का मजहब नहीं होता, ना बोलना चाहिए।
जी जी। जी जी जी। जी जी। Nishant Verma,
देखिए, मैं इनकी बातों से कतई सहमत नहीं, क्योंकि जब ये मोदी जी को लेकर के इतनी बड़ाई की बातें करते हैं तो मैं भी जरा पूछ लूं, डिमोनेटाइजेशन किया गया था, टेररिज्म, आ रहे आ रहे आ रहे आ रहे, थोड़ा शांति शांति वत्स, धीर धरो वत्स, धीर धरो वत्स, धीर धरो, धीर धरो वत्स, धीर धरो।
आज डिमोनेटाइजेशन पे डिबेट है, ये आतंकवाद पर डिबेट है, डिमोनेटाइजेशन पे डिबेट है सर। आप मुझे ये समझ में नहीं आता, आप विषय से भटक क्यों जाते हो? ना मैं वत्स हूं आपका सर, और धीर इस देश ने बहुत दिखा दी। सत्तर साल, सत्तर साल इस, इस देश ने धीर दिखा ली, तीस साल आतंकवाद पर धीर दिखा ली, और कितनी धीर चाहते हैं आप, और कितनी जाने आपको लगता है जानी चाहिए?
डिमोनेटाइजेशन इन्होंने किया, नोटबंदी करके कहा, नोटबंदी करके क्या कहा था, आतंकवाद की कमर टूट जाएगी, कोई कमर नहीं टूटी। इन्होंने आतंकवाद की कमर तोड़ने का जो वादा किया था वो नोटबंदी से नहीं हुआ।
बड़े खुश हो रहे हैं आप
अनुच्छेद 370 हटा के कहते हैं, पहली बात तो हटा नहीं है, हम सब जानते हैं, है डाइल्यूट किया हुआ, कहते हैं उससे आतंकवाद खत्म हो जाएगा। कल की या परसों की रिपोर्ट है, 100 से ज्यादा आतंकवादी Kashmir valley में पनप रहे हैं।
Avnijesh Awasthi respond to that, Avnijesh Awasthi respond to that.
तो ये
जी
निशांत, अब अब, अब
आतंकवाद को
जी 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 जी
सुन लीजिए, सुन लीजिए, मैं
लेके पीठ तो थपथपा ही नहीं सकते,
सर, सर आप, आपका वक्त हुआ, Avnijesh Awasthi रिस्पॉन्ड।
निशांत, निशांत बहस बात अब सुन भी लीजिए ना।
जी,
ये ऐसा है कि 2013 से लेकर अब तक यही कहते रहे कि narendra modi कुछ नहीं कर पाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे, और वो करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं।
क्या सुनेंगे, किया भी नहीं, क्या किया,
और सबसे बड़ी बात यह कि ये सब लोग कहते हैं कि पता नहीं क्या कर बैठेंगे narendra modi, इसका कोई अंदाजा नहीं लगा सकते। तमाम देश के विरोधी दुश्मन लोग, उनको तक को अंदाजा नहीं है कि narendra modi किस हद तक जा सकते हैं इस देश की प्रतिष्ठा को ऊपर करने में। एक बात, दूसरी बात महत्वपूर्ण, एक छोटी सी बात ये, एक छोटी सी बात ये,
पर Mehmood Pracha ने बोला कि वो अपनी पीठ थपथपाते हैं, UNGA के भाषण में भी अपनी पीठ थपथपा रहे थे क्या narendra modi?
मैं एक ऐसा है कि अपनी पीठ थपथपाने वाले व्यक्ति का ना बहुत जल्दी एक्सपोज हो जाते हैं पूरे विश्व में, पूरे विश्व में।
हो गए, हो गए, वही तो हुए, हो गए एक्सपोज।
अरे Nishant Verma, आपके, आपके नाम पर यहां कोई ताली नहीं बजा रहा, आपके नाम पर यहां कोई ताली नहीं बजा रहा।
एक काम नहीं किया, ताली बजवाने नहीं आया हूं, ताली बजवाने नहीं आया हूं।
narendra modi को पूरे विश्व में ताली बजाते हैं।
ये पीठ थपथपाने वाले लोग,
एक, एक
ए, ए, एक निशांत, निशांत
ये ताली बजवाने
सुन तो लीजिए ना, सुन तो
एक एक करके, एक
वाले लोग
लीजिए ना,
एक करके निशांत,
देश डुबो के बैठे हैं।
आप इसी भ्रम में रहिए, आप रहिए इस भ्रम में, मैं तो कहता हूं आप रहिए इस भ्रम में, इसी में फायदा है आपका और हमारा भी।
उनको भ्रम में मत रखिए,
मैं महत्वपूर्ण बात
ये भ्रम
मुझे रखिए,
यह है
में आएंगे आपको
इनको भ्रम में मत
कि वो तमाम लोग,
लग रहा है?
रखिए।
वे तमाम लोग
देखिए भ्रम में बैठे हैं,
आप लोग भ्रम में है क्या भाई?
आज ये लो,
सच्चाई जान के भी।
क्या कहना चाहते हैं?
ये
एक
देख लो,
देखिए
खड़े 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 हैं।
Nishant Verma, ये जनता नहीं है आपकी, इसके
इनको भ्रम में रखते हैं।
कुछ नहीं किया।
आपके लिए ये जनता नहीं है,
आप कह रही ये पब्लिक कह रही है कि हम भ्रम में नहीं है।
ठीक है, वो भ्रम में नहीं होंगे, पर आप
आप मैं पूछ लेता हूं और किसी से पूछ लेता हूं, आप में से कोई भ्रम
ये
पे इतना
में है भाई?
ईवीएम है भाई, ये ईवीएम है, ये
भ्रम में हो आप? खड़े होके बोलिए, खड़े होके बोलिए।
इतना बढ़िया, इतना
जनता नहीं है। आप ये
भ्रम
बढ़िया ब्रेन वॉश
ईवीएम हो क्या
में नहीं हो आप?
है, भ्रम अपने आप टूटेगा।
भाई? आप क्या ईवीएम तो नहीं हो कहीं? आप ईवीएम तो नहीं है जो खराब कर दिया कहीं? क्योंकि जनता तो कहते हैं जनता तो ठीक है।
कोई भ्रम में नहीं है, कोई भ्रम में नहीं है।
सब भ्रमित
हाँ, मैं बोल सकता हूं।
जी जी जी, अब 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 एक
हैं।
हाँ, मैं निशांत जी को जवाब देना चाहता हूं।
सेकंड, निशांत जी ने बोला, निशांत जी बीच में मत बोलिएगा, फिर Mehmood Pracha की टर्न है।
निशांत जी ने कहा कि
एक सेकंड, Sudhanshu Trivedi, सब कुछ भ्रम में है, लेकिन टेररिज्म तो है इस दुनिया के अंदर, इससे कोई इंकार नहीं कर सकता। और सब लोग कहते हैं इस्लामिक टेररिज्म नहीं है, भारत के अंदर इस्लामिक टेररिज्म नहीं है, लेकिन कश्मीर में तो जिहाद के नाम पे सब कुछ हुआ।
यस,
देखिए, जो ये जब ये कहना चाहते हैं कि मोदी जी टेररिज्म से निपट लेंगे, तो मैं याद दिलाना चाहता हूं 2014 में मोदी जी के प्रधानमंत्री बनने से पहले कहां कहां टेररिज्म नहीं होता था। दिल्ली में धमाके, बंबई में धमाके, कोलकाता में धमाके, जयपुर में, नागपुर में, लखनऊ में, बनारस में, हैदराबाद में, बेंगलोर में, कौन सी ऐसी जगह थी जहां पर नहीं थे?
जयपुर, बनारस,
चलती ट्रेन में धमाके, चलती बस में धमाके, पार्कों में लिखा रहता था संवेदनशील है, छुइएगा नहीं, धमाका हो सकता है, हैं? आज पांच साल के बाद सिर्फ दक्षिण कश्मीर के चार जिलों को छोड़कर सब तरफ शांति हो गई, तो ये बात क्या हवा में नहीं कही जा रही? और रही बात कमर टूटी या नहीं टूटी, आपको क्या पता साहब, वो तो बालाकोट वालों से पूछिए, वो उस इमरान खान से पूछिए जो कह रहा है कि कुछ बालाकोट से ज्यादा खौफनाक होने वाला है।
नहीं, गलत गलत जा रहे हैं, गलत जा रहे हैं।
उस मसूद अजहर से पूछिए जिसके ऊपर प्रतिबंध लगवा दिया मोदी जी की सरकार ने।
सर उस सिद्धू से भी तो पूछिए जो कहता था कौए मार के
इसलिए
हाफिज सईद का अकाउंट
आए हैं।
मैं कहना चाह रहा
खुलवा दिया,
वो है कहाँ?
हूं, अरे सुनिए, अरे सुनिए भाई, वो हाफिज सईद,
सिद्धू है कहाँ? सिद्धू है कहाँ भाई?
उस कांग्रेस के नेता नवजोत सिंह
भाई
अरे सुनो तो
सिद्धू
सिद्धू है
भैया,
से कोई
हाफिज सईद का
सुनिए
ही नहीं उस दिन
पूछे,
सुनिए,
अकाउंट
के बाद से,
अरे
कपिल
खुलवा दिया,
सुनिए
सिब्बल से कोई
पता नहीं हिंदुस्तान में
ना,
पूछे।
शांति सुनाते हैं
वो
भी है कि नहीं है।
सर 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 Mehmood Pracha के वक्त है
हाफिज सईद जिसके के पास सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ करोड़ रुपए रहते होंगे, डेढ़ डेढ़ लाख रुपए के लिए हाथ पसारे हुए माफी मांग रहा Pakistan की, डेढ़ लाख तो दिलवा दो भाई। इसलिए मैं कहना चाहता हूं, आतंकवाद का जमाना गुजर रहा है। एक पुराना गाना था ना, गुजरा हुआ जमाना आता नहीं दोबारा, लाइन तो थी हाफिज खुदा तुम्हारा, हम कहते हैं हाफिज सईद तुम्हारा।
जी। तो वंदे मातरम और वंदे मातरम और भारत माता की जय। narendra modi का भाषण अब से कुछ देर बाद शुरू होगा UNGA के अंदर, जिसका आप, मैं, समूचा हिंदुस्तान क्या पूरी दुनिया जिस भाषण का इंतजार कर रही है। Mehmood Pracha, मैं आपकी बात आता हूं, क्या आपको लगता है कि तीन चीजें बड़ी महत्वपूर्ण हैं जो कि इस समय इंडियन पॉलिटिक्स के अंदर हम देख रहे हैं? वो है पहली मोदी का विरोध, दूसरी चीज है मोदी का विरोध, और तीसरी है मोदी का विरोध। और इसी में आप आतंक का भी विरोध कर रहे हैं।
नहीं नहीं, देखिए बिल्कुल गलत बात है ये। पहला विरोध जो है मोदी जी का नहीं है, पहला विरोध आरएसएस और उसकी मनुवादी मानसिकता का विरोध है। मोदी जी का विरोध बाद में आता है उसके। दूसरा विरोध मोदी जी का है,
अच्छा, आतंक में आरएसएस और मनुवादी मानसिकता कैसे आ गई?
ये Mehmood Pracha की मानसिकता है।
क्योंकि मनुवादी मानसिकता,
ठीक है, उनका उनका वक्त है।
नहीं देखिए, हर आदमी का अपना, हर आदमी का अपना एक कॉपीराइट होता है टिपिकल।
नहीं नहीं, एक सेकंड, एक सेकंड। और प्राचा साहब एक सवाल ट्विटर पर आया आपके लिए, मैं चाहता हूं आप इसका जवाब दें। डोनाल्ड ट्रंप भी आरएसएस के हैं क्या? ये ये जो डोनाल्ड ट्रंप है ये आरएसएस के हैं?
वेरी गुड।
इन आपसे सवाल पूछा क्योंकि narendra modi को फादर ऑफ India कह दिया था इन्होंने, तब कई कांग्रेस के नेताओं ने बोला ये तो आरएसएस के लगते हैं हमें।
यहीं से दूं, चलिए वहीं पे दूं जवाब, यहाँ दूं?
आपको जहां देना दीजिए सर, आपकी मर्जी है, दीजिए ना जवाब आप।
आप, आप तो अपनी जगह ले लीजिए, इतना जबरदस्त पॉइंट आपने बताया, उसका जवाब दे देता हूँ। आरएसएस की मानसिकता, मनुस्मृति की मानसिकता जो है ना, वो अपने देश को बेचकर, ट्रंप का क्या मकसद है हमारी तारीफ करने का, मोदी जी का सिर्फ और सिर्फ एक है कि वो यहाँ पर भारत का जो सबसे बड़ा कंज्यूमर मार्केट है उसमें बेटर फायदे लेना चाहता है। क्या भारत की राजनीति के लिए ये एक उचित बात है कि भारत का प्रधानमंत्री वहां जाके ये बोले ट्रंप साहब के लिए कि अब की बार ट्रंप सरकार? ये उचित है भारत जैसे बड़े
नहीं नहीं, ये नहीं कहा उन्होंने
मैं मैं
देश के लिए?
कहा कि नारा
सवाल पूछूं? मैं
ये ये बोल, ये उचित है?
लिया था। अरे भैया
एक सेकंड, उनका वक्त है,
ये उचित,
किसी ने नहीं कहा था, तो थोड़ी सी मंद बुद्धि है थोड़ी सी।
उनका वक्त है, Mehmood Pracha का वक्त है। नहीं देखिए इन्हें, इन्हें टोकिए मत, इनको बोलने दीजिए तीस सेकंड और फिर मैं आप जब आप जब बोलेंगे Mehmood Pracha तब मैं सवाल पूछूंगा।
क्या ये उचित बात है? तो अपने देश का इंटरेस्ट, अपने देश का इंटरेस्ट बेचकर एक ऐसे व्यक्ति से अपनी तारीफ कराना जो यहां पर भी किया जा रहा है कि जो सिर्फ तालियां बटोरने के लिए काम करते हैं, देश की मजबूती के लिए नहीं करते, वो एक उचित बात नहीं है, बहुत ही बुरी बात है।
जी
हमारे देश के जो सेनापति हैं उन्होंने कहा है बालाकोट दोबारा करना पड़ेगा, तो सेना को खुली छूट नहीं दी जा रही है, वरना सेना इतनी सक्षम है कि एक ही बालाकोट नहीं,
मैं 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 मैं, मैं अभी दस
जी जी
इस्लामाबाद पे भारत का झंडा फहरा सकती है।
पांच सेकंड इसी सेना अध्यक्ष
नहीं नहीं, एक एक
सिर्फ मोदी
को
सवाल मेरा है Mehmood Pracha, Mehmood Pracha with with your permission, Mehmood Pracha in my show with your permission, doctor Manmohan Singh के समय ये भारत का बाजार बड़ा नहीं था क्या?
सिर्फ मोदी जी अपनी तारीफ कराने के अलावा कोई कार्य नहीं कर रहे हैं। वो वर हर, हर फील्ड में, हर फील्ड पे, ये भारत यहां नहीं बैठा है, भारत, भारत यहां नहीं है।
तो डॉक्टर मनमोहन सिंह का बाजार बड़ा नहीं था क्या?
आपकी उंगली का इशारा, आपकी उंगली का इशारा जहां पर है, भारत जो है अब 135 करोड़ का है, इस तरफ इशारा कर, ये 135 करोड़ नहीं है, ये 135 करोड़ नहीं है, ये, ये जो है ना, ये 100, देखिए मेरा मैथमेटिक्स आप जैसा तो है नहीं, पर मैं यहाँ 135 करोड़ लोग नहीं देख पा रहा हूं, मुझे माफ कर दीजिए, माफ कर दीजिए।
ये भी भारत ही है, ये आपको कौन दिख रहा है? ये भारत है, तो ये 135 करोड़ लोगों में शामिल नहीं है। आप 135 करोड़ लोगों में शामिल नहीं है, आप भारत नहीं है भैया, ये भी भारत से हैं। नहीं नहीं, ये आप कमाल की बात कर रहे हैं अब आप।
और इस कमरे में 1 करोड़ लोग भी नहीं आ सकते, माफ कर दीजिए मुझे।
Avnijesh Awasthi, ठीक है Avnijesh Awasthi, अब मैं आपके लॉजिक का क्या जवाब दूं?
तिरसठ ज्यादा होता है या सैंतीस, ये बता दीजिए।
नहीं नहीं नहीं, मैं
मैं आपसे पांचवी क्लास का सवाल पूछ रहा हूं,
अवस्थी जी,
लॉजिक का जवाब तो मैं दे सकता हूं Mehmood Pracha को कि आप ये बताइए पचास से ज्यादा कौन सी सरकार बनी थी, पचास परसेंट से ज्यादा वो राजनीति शास्त्र कौन सी बनी थी?
पहली क्लास का। तिरसठ ज्यादा होता है सैंतीस, ये बता दीजिए। फिर देखिए, मैं आपको मैं आपको बता रहा हूं ना, 422 भी आए थे, 422 भी लोकसभा की सीटें आई हैं, द 49% था,
एक सेकंड, मैं जवाब नहीं चाहता क्योंकि आपको मालूम है ये बात। पॉइंट जीरो थ्री परसेंट वाले लोग कह रहे हैं, पॉइंट जीरो थ्री जिनकी इस पूरे लोकसभा में दो सीटें हैं कम्युनिस्ट पार्टी, वो ये आज कह रहे हैं कि भैया तैंतालीस परसेंट इकतालीस परसेंट वोट मिले, जिनको शायद पॉइंट में भी वोट नहीं मिले।
सैंतीस।
एक बात, लेकिन आज बहस का मुद्दा ये मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा ये है कि Mehmood Pracha, Mehmood Pracha वो व्यक्ति हैं जिन्होंने हमेशा
पर मुद्दा क्या है सर? मुद्दे पे आइए, क्या इस्लामिक आतंकवाद से मोदी निपट सकते हैं?
टॉपिक बदला है।
हमेशा इस बात का समर्थन किया कि हाँ, जब मैंने कहा कि हमारे सिटिंग आर्मी चीफ को।
आपने तो यह बोला माइनॉरिटीज इस देश में हथियार उठाएं। और अब से थोड़ी देर बाद प्रधानमंत्री narendra modi संयुक्त राष्ट्र को संबोधित करने वाले हैं। इस समय की सबसे बड़ी खबर यह है, जनता जनार्दन में इंतजार कर रही है, आप भी इंतजार कर रहे हैं। आपका राग एक ही है, मनुवाद, मनुवाद, मनुवाद।
सिर्फ डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं, डॉक्टर, बिल्कुल देश में दो ही
Sudhanshu Trivedi,
देखिए
चीजें हैं, मनुवाद
इस देश के अंदर दो ही
एक बात मैं और कहना चाहता हूं,
अंबेडकरवाद, दो ही चीजें, मनुवाद अंबेडकरवाद, मनुवाद अंबेडकरवाद,
चीजें हैं, कोई आतंकवाद के पक्ष में है तो कोई आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ रहा है।
मनुवाद है ना कुछ और है।
अंबेडकरवाद, बाकी सब बेकार है। दो फोर्सेस में
भाई देखिए,
डॉक्टर Sudhanshu त्रिवेदी,
लड़ाई है, एक तरफ मनुवाद, एक तरफ
पराचा साहब बहस करें,
एक सेकेंड,
अंबेडकरवाद।
भाई पराचा साहब बहस करें और मनुवाद ना आए, तो मैं ये भी बताना चाहता हूं।
बिल्कुल मनुवाद तो आरएसएस जब तक है रहेगा, और आरएसएस को खत्म करना मनुवाद को खत्म करने बराबर है।
हाँ सुनिए, अरे सुनिए ना, अरे भाई आप तो बहुत बहुत छुटका बता रहे हैं भाई, बड़का बताते हैं आपको।
बताइए बताइए,
देखिए ये मनु शब्द जो है ना, उसी से मनुष्य निकला है, मानव निकला है, और अंग्रेजी का मैन भी मनु से निकला है। सुनिए, फेराहो डायनेस्टी जो इजिप्ट के थे, उनके पहले राजा का नाम एम ए एन यू है। और कहा तो यहां तक जाता, मैं दावा नहीं कर रहा हूं कि भाई इस्लाम में भी जो नूह की किश्ती है वो मनु से ही निकला हुआ, मनु की नौका है जो नूह की किश्ती, तो सभी मनुवादी हो गए आपके हिसाब से, तो आपने बड़ा व्यापक वो कर दिया। इसलिए मैं कहता हूं उस विषय पे जानकारी कम हो तो मैं पूरी विनम्रता पूछता हूं, कौन सा मनवंतर चल रहा है बता सकते हैं?
मैं बता मैं मैं बताता हूं, मैं बता मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं, मनुवाद, मनुवाद
कौन सा मनवंतर चल रहा है बता सकते हैं? अच्छा, वर्तमान मनु का नाम क्या था? जिस मनुवाद के नाम पे होती बता दीजिए उनका नाम क्या था। इसलिए मैं उस विषय पर नहीं जा रहा हूं, अब
जो मनुवाद है,
विषय पर, आज के विषय पर।
मैं इस पे आ रहा हूं। अब आज के विषय पे आते हैं।
जी जी जी,
देखिए, एक बात यह कही गई, खामखा का विषय, इतने प्रतिशत वोट, भाई सोलह राज्यों में हमने पचास प्रतिशत अधिक वोट पाए, और नेहरू जी बत्तीस तैंतीस परसेंट पे राज करते रहे, इंदिरा जी चौंतीस पैंतीस परसेंट पे, राजीव गांधी बयालीस परसेंट वोट के ऊपर वो चार सौ की मेजॉरिटी पाए थे। तो कोई भी नहीं था राज करने लायक अगर आपके हिसाब से माने तो।
ये Mehmood Pracha को राजनीति शास्त्र समझा दो।
इसलिए यह एक प्रकार का तर्क ठीक नहीं है।
नहीं ये तो ट्रंप को भी किसी लायक नहीं समझ रहे, इनके लिए तो एक ही सिर्फ लायक है।
अब अगले तर्क पे आ रहा हूं। अगला बिंदु जो इन्होंने महत्वपूर्ण बिंदु उठाया था कि साहब ट्रंप के हाथों आपने देश को गिरवी रख दिया, फलाना कर दिया, ये कर दिया। अरे भैया, यहां तो ट्रंप एकदम हमारे हिसाब से हम मेजबान और वो मेहमान, और हमने तो ट्रंप के साथ क्या किया, उसने कहा हम मीडिएशन करेंगे कश्मीर में, हमने उसके बाद बाइलेटरल से सेंट्रल इशू कर दिया, तीन सौ सत्तर खत्म करके यूनियन टेरिटरी बना दिया। हम तो इस ढंग से डील कर रहे हैं। और याद करिए वो सरकारें कैसी थी, उन्नीस सौ पंचानवे में न्यूक्लियर विस्फोट करने जा रहे थे, एक फोन अमेरिका से आ गया ट्यूं वापस। न्यूक्लियर डील दो हज़ार आठ में एक ही मौका था जब मनमोहन सिंह जैसे कमजोर प्रधानमंत्री ने भी दिखाई ताकत न्यूक्लियर डील पास कराने के लिए, और कहा था सारी इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। भैया उनके छह साल बाद तक रही तो सबको दिखाई पड़ता रहा कौन रहा। अब ये एक और बात बताइए, उन्नीस सौ पचासी में राजीव गांधी गए थे और वहां से आदिल शहरयार को छुड़ा के लाए थे, बदले में एंडरसन को छोड़ा था। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये न्यूयॉर्क टाइम्स ने लिखा। तो कहां से और तो और इंदिरा जी ने अपने जमाने में सोवियत संघ के साथ क्या क्या किया, Mitrokhin's archive KGB in the world part two पढ़िए। और तो और संविधान का प्रियम्बल जिसे बाबा साहब अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा था, कहा इसको कभी बदला नहीं जा सकता, उसमें सेकुलर नहीं सोशलिस्ट शब्द भी जोड़ दिया। इसे कहते हैं देश को गिरवी रख के ऊपर अपना काम करना।
जी मैं मैं चाहता हूं जी, मैं मुद्दे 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 टेररिज्म के मुद्दे पर आना चाहता हूं।
इसलिए यह आरोप पूरी तरीके से गलत और वो है।
अब Nishant Verma, आपका narendra modi से विरोध हो सकता है, लेकिन आतंकवाद से क्या विरोध है?
आतंकवाद से हमेशा सबका विरोध है, आतंकवाद का सबका विरोध है।
एक एक सेकंड, एक सेकंड, लेकिन आतंक आतंकवाद के पक्ष में आप क्यों खड़े हो जाते हैं जब narendra modi का मुद्दा आता है?
क्या बात कर रहे हैं आप, उल्टी बात कर रहे हैं।
बताइए ना आप मुझे।
आतंकवाद को सब विरोध करते हैं,
देखिए,
एक सेकंड,
क्या बात कर रहे हैं?
आपने आपने प्रोग्राम की शुरुआत में कहा कि मैं कांग्रेस का समर्थक हूं।
इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी की मृत्यु, ठीक है, वो
नहीं, राहुल गांधी को आप अगला प्रधानमंत्री देखना चाहते हैं, आप खुद ही कहते हैं।
हत्या हुई थी उनकी,
आतंकवाद के विरोध में जो हत्या की गई,
हत्या हुई थी, मृत्यु नहीं, हत्या हुई थी।
हत्या से मृत्यु नहीं होती निशांत जी, हत्या के बाद मृत्यु नहीं होती,
Let him let him make his point.
ये मतलब या तो फिर आप ही बोल लें, तो मैं अपनी लाइन पूरी कर लूं, मुझे और
नहीं क्या मैं भैया आपको करेक्ट कर रहा हूं, आप गलत कह रहे हैं मृत्यु हुई थी।
मृत्यु और हत्या नहीं होती।
देश को करेक्ट करने मत निकलिए, ये बहुत हुआ,
अरे भैया आपको आप सामने तो आप गलत बोल,
आप दे, आप देश भी नहीं है
मुझे बोल लेने दीजिए।
हाँ कह रहे मैं गलत बोलता रहूंगा, मुझे करेक्ट मत करिए।
निशांत जी, आप अपनी बात को रखिए ना। अवस्थी जी, my humble submission, let Nishant make his point.
अच्छा, Indira Awasthi ji के हिसाब से इंदिरा गांधी जी की हत्या हुई, मृत्यु नहीं हुई, अभी वो जीवित है, मृत्यु नहीं हुई है, तो बेकार की बात ना करें, मुझे बोल लेने दे, मैं अपना वक्तव्य रखूं।
मेरे हिसाब से। अच्छा हत्या किसकी, हत्या का मतलब क्या होता है? मृत्यु हो जाना होता है कि नहीं होता?
अच्छा सर, के कहां हम हत्या मृत्यु के चक्कर में पड़ गए। अब, अब, अब इनको बोल इनको बोलने दीजिए इनको।
अरे हत का मतलब ही मर जाना होता
देखिए,
जी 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 जी
है, हताहत शब्द वहीं से आया है,
देखिए कि
जी जी जी, आप अपनी बात को रखिए, एक सेकंड प्लीज।
हत और आहत।
देखिए कांग्रेस की रही लेकिन देश की प्रधानमंत्री रही इंदिरा गांधी की हत्या, मृत्यु आतंकवाद का विरोध करने के चलते हुई। राजीव गांधी की हत्या, मृत्यु आतंकवाद चाहे वो श्रीलंका में हुआ था उसके विरोध में हुआ।
बिल, बिल्कुल बिल्कुल।
तो आतंकवाद से लड़ने की बात पे वत्स वत्स तीस सेकंड दीजिए।
तो फिर आपको तो ज्यादा साथ खड़ा होना चाहिए। आप तो कह रहे हैं narendra modi खुद ही खुद ही अपनी पीठ छपछपाते हैं। नहीं, आपको तो ज्यादा साथ खड़ा होना चाहिए
देखिए मुझे मुझे छोटी सी छोटी सी आपत्ति है कि जहां तीन तीन जहां दो दो तीन तीन मिनट दिए जाते हैं, मुझे तीस सेकंड तो बोलने दे।
जी। तो राहुल गांधी तो हाउडी मोदी का मजाक उड़ाते हैं। नहीं, आपको पूरे डेढ़ मिनट दिए जाते हैं सर।
रिवाइंड करके देखिए, उसमें दस बार इंटरजेक्ट किया जाता है।
नहीं नहीं, पूरा रिवाइंड। जी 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 जी,
तो आतंकवाद से ये देश कैसे लड़ेगा उसके लिए किसी मोदी और किसी निशांत की आवश्यकता नहीं है। इस देश को और आपको लड़ना आता है। बात आप अपने मुद्दे पे ले जाएं जिस पे आपने प्रोग्राम किया है, इस्लामिक आतंकवाद।
ये डोनाल्ड ट्रंप ने बोला है।
इस्लामिक आतंकवाद इस्लामिक आतंकवाद, देखा
9/11 किसने किया? मैं आप लोगों से पूछता हूं, आप लोग चुप हो जाते हैं। 26/11 किसने किया? आप लोग चुप हो जाते हैं।
हर पंद्रह सेकंड पे इंटरजेक्शन करेंगे।
पार्लियामेंट पे अटैक किसने किया? आप लोग चुप हो जाते हैं। अमरनाथ यात्रा पे हमला किसने किया? आप लोग चुप हो जाते हैं। अक्षरधाम पे हमला किसने किया? आप लोग चुप हो जाते हैं। नाम गिनिए, नाम कौन कौन से थे?
बहुत बढ़िया, अब मैं जवाब देता हूं, अब मैं जवाब देता हूं।
हाँ बताइए, जवाब दीजिए, क्या जवाब है बताइए, जवाब क्या है?
जो नाम ये दे नहीं पाए वो नाम आपने दिए। और सवाल ये उठता है, पार्लियामेंट की अटैक, पार्लियामेंट की अटैक, पार्लियामेंट पे अटैक किसकी सरकार में हुआ?
नाम किसने दिया? कसाब का नाम किसने दिया?
अमरनाथ यात्रा पे अटैक किसकी सरकार पे हुआ? उरी पे अटैक किसकी सरकार में हुआ? पठानकोट पे अटैक किसकी सरकार?
26/11 किसकी सरकार पे हुआ?
पहुंच गए एक जगह, लौट फिर के।
26/11 किसकी सरकार पे हुआ?